हेलो फ्रेंड्स, आज हम Border wale blouse ki cutting करेंगे, तो जिसका साइज़ है थर्टी सिक्स। तो ये हमारा ब्लाउज़ का कपड़ा है, तो इसमें जो है लाइनिंग दिया हुआ है। तो हमको यहाँ पर क्या करना है, जो बॉर्डर वाला एरिया है उसको हम नीचे साइड में रखेंगे। और अब ये जो ब्लाउज़ है, इसी ब्लाउज़ से हमको blouse ki cutting करना है। तो इस ब्लाउज़ को हम यहाँ से रख लेंगे, इसका जितना भी चेस्ट है, तो इसका चेस्ट है अट्ठारह इंच, तो अट्ठारह का हाफ इंच हम नाइन इंच लेंगे। और यहाँ से हम कमर देख लेना है, सोलह इंच है कमर। तो इसी मेज़रमेंट से हम blouse ki cutting करेंगे। और अब हम यहाँ पर ब्लाउज़ की लेंथ देख लेंगे। ब्लाउज़ की लेंथ है साढ़े तेरह। तो आप जिस भी साइज़ का ब्लाउज़ बनाना चाहते हैं तो उस उस ब्लाउज़ को आप इसी तरह से फिटिंग कर लीजिए और उसके बाद में हम cutting करेंगे। तो यहाँ पर मैं इस blouse ki cutting करूँगी। तो इसका लेंथ है साढ़े तेरह इंच टोटल, तो हमने साढ़े चौदह इंच ले लिया है। एक इंच प्लस करना है हमें। और उसके बाद में हम शोल्डर यहाँ से लेंगे। शोल्डर हमें सिक्स इंच लेना है। थर्टी सिक्स साइज़ में हम शोल्डर को सिक्स इंच ही लेंगे। उसके बाद में यहाँ पर गले की विड्थ हमने ढाई इंच रखना है। उसके बाद में अब यहाँ पर मैं गले की मतलब लंबाई लूँगी। गले की लंबाई मैंने यहाँ पर लिया है दस इंच। उस तरह से अब हम यहाँ पर इसको बॉक्स बना देंगे। नीचे से हमने विड्थ रखा है इसकी पौने तीन इंच तक। तो अब हम यहाँ पर आर्म होल ले लेंगे। थर्टी सिक्स साइज़ में हम आर्म होल को सिक्स इंच लेंगे और थर्टी टू से थर्टी फोर साइज़ में हम आर्म होल को सब पाँच या साढ़े पाँच इंच रख सकते हैं। तो अब यहाँ पर हमको चेस्ट का मेज़रमेंट लेना है। छत्तीस का वन फोर्थ लाइन नाइन इंच है, उसमें दो इंच हमको प्लस कर लेना है। और यहाँ से हमको कमर का निशान लगाना है। कमर सोलह इंच थी, बत्तीस इंच थी, तो उसका मैंने वन फोर्थ कर लिया है आठ इंच। और ये हमारा टक्स पॉइंट है बैक पार्ट का, तो एक इंच हमारा टक्स पॉइंट में चला जाएगा और दो इंच हमने एक्स्ट्रा मार्जिन लिया है। तो इस तरह से हम लाइन ड्रॉ कर लेंगे। फिर आर्म होल हमें ले लेना है इस तरह से डेढ़ इंच, और फिर यहाँ से मैं cutting कर लूँगी। तो इसी तरह से ये बैक पार्ट की cutting हो चुकी है और इसके बाद में हम फ्रंट पार्ट की cutting करेंगे। फ्रेंड्स, Border wale blouse में हमको बैक पार्ट को पहले निकालना होता है, क्योंकि यहाँ पर हमें बॉर्डर को पहले निकालना है, इसलिए।
तो इस तरह से हम पीछे वाले पार्ट की cutting कर लेते हैं और इस तरह से इसका लुक आ रहा है। और फ्रंट पार्ट में हम बॉर्डर नहीं रखेंगे, फ्रंट पार्ट हम ऐसी सिंपल cutting करेंगे। तो ये हमारा बचा हुआ कपड़ा है, इस कपड़े में से मैं बैक वाले पार्ट को ऊपर रख लूँगी, सीधा वाला पार्ट हमें अंदर ही रखना है। और फिर इस तरह से हम नीचे की साइड को बराबर कर लेंगे। बराबर करने के बाद में यहाँ पर नीचे हमें एक्स्ट्रा लेना है, हाफ इंच नीचे आधा इंच छोड़ देना है ज़्यादा। और उसके बाद में शोल्डर हमें आर्म होल इस तरह से हमें मेज़रमेंट निशान लगा लेना है उसी ब्लाउज़ के ऊपर रख करके। फिर उसके बाद में हम ये चेस्ट का निशान लगाएंगे। और अब हमको यहाँ पर ध्यान देना है कि हमको यहाँ पर आधा इंच एक्स्ट्रा ले लेना है। फ्रंट पार्ट में हमको आधा से एक इंच तक एक्स्ट्रा हमें लेना होता है। तो अब यहाँ पर हम गले गले के लिए निशान लगा रहे हैं, छः इंच का गला यहाँ पर हम बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, अगर हम पीछे वाले पार्ट को और आगे वाले पार्ट्स को, दोनों पार्ट्स को बराबर रखेंगे तो ब्लाउज़ की फिटिंग सही से नहीं आएगी। और अगर हम फ्रंट पार्ट में थोड़ा सा मार्जिन रखेंगे तो फिटिंग्स ब्लाउज़ की सही हो जाएगी। स्टिचिंग करने के बाद में पूरा परफेक्ट तरीके से ब्लाउज़ हमारा तैयार हो जाता है। और यहाँ पर फ्रंट पार्ट में आर्म होल को हमको हाफ इंच अंदर की साइड में से गहराई देना होता है। फिर उसके बाद में यहाँ पर हम बटन पट्टी वाले साइड को cutting कर लेंगे बीच में से। और अब हमको यहाँ पर फोर टक्स के लिए निशान लगाना है। तो ऊपर से हमको यहाँ पर साढ़े तीन इंच पर एक मार्क लगाना है और नीचे से भी हमको क्या करना है कि नीचे से भी हमको साढ़े तीन इंच पर मार्क लगाना है। तो अब जो है हमको यहाँ पर इस तरह से हम ले लेंगे फाइव इंच पर निशान लगाएंगे और ये हम दो से ढाई इंच की प्लेट्स रख सकते हैं। और इधर से हमें दो दो इंच का गैप रखते हुए ये दो प्लेट्स और बनानी है। तो इस ये जो डॉट्स हैं इनको हम एक दूसरे पार्ट के ऊपर रख लेंगे, इस तरह से डार्क कर लेंगे। उसके बाद में हमको छाप लेना है। फिर ये दोनों फ्रंट पार्ट तैयार हो चुके हैं और अब हमको अब आस्तीन की cutting कर लेंगे हम। तो एक्स्ट्रे कपड़े को हमने कट करके अलग कर लिया है। तो आस्तीन की जितनी भी लेंथ है, आस्तीन की लेंथ मैं यहाँ पर तीन इंच की रखूँगी। तो यहाँ पर मैं नीचे में जॉइंट लगाऊंगी। तो इस तरह से आधा इंच हमारा शोल्डर में जो है चला जाएगा सिलाई में, आधा इंच हमने मार्जिन।